हेलो बच्चों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारा वन मिनट सॉल्यूशन की। अब ये वाली जो क्लास होती है ये हमारी लॉन्ग क्लासेस होती हैं जो आपके कमेंट्स पर मैं बनाता हूँ, ठीक है। तो मिसिंग नंबर पे मुझे बहुत सारे कमेंट आए। ये वाला क्वेश्चन मैंने आपको होमवर्क में दिया था, ठीक है। तो इसमें कई बच्चों ने, सिक्सटी परसेंट बच्चों ने क्या करा है इसमें, इसमें एक थ्योरी लगाई, सिंपल थ्योरी लग रही है कि तीन प्लस पाँच आठ, आठ और पाँच को प्लस कर दिया तो तेरह, ठीक है। बट ये थ्योरी यहाँ पर आकर फेल हो जाती है। आठ और तेरह को प्लस करोगे तो इक्कीस आएगा, ना कि बाईस। तो यहाँ पर थ्योरी फेल हो गई। तो उन्होंने मुझसे बोला कि भाई इसका हल कराइए सर। तो अब एक मिनट में तो हल मैं आपको अच्छे से समझा नहीं सकता, और भी बहुत सारी इसमें थ्योरीज लग सकती हैं, लेकिन जो थ्योरी यहाँ पे काम कर रही है वो क्या है बच्चों, वो आप देखिएगा। यहाँ पर क्या करा है इन्होंने, थ्री टू ज़ा six minus one equal to five, ठीक है। अब दूसरा क्या है, फाइव टू ज़ा ten minus two equal to eight. फिर क्या हुआ, एट टू ज़ा sixteen minus three equal to thirteen. इसी तरह से थर्टीन टू ज़ा कितना होता है, ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स में से इन्होंने क्या माइनस कर दिया, फोर, तो इनका क्या आ गया, बाईस। तो इसी हिसाब से हमारा क्या होना चाहिए, बाईस की गुणा अब होगी दो से, और माइनस क्या होगा हमारा, पाँच। ठीक है बच्चों, समझ में आ रहा है ना। बाईस दूनी कितना होता है, चवालीस। चवालीस में से पाँच गए तो अगला हमारा क्या आंसर होना चाहिए बताइए, समझ रहे हैं ना। तो बाईस दूनी कितना होता है, चवालीस। चवालीस में से अगर हम पाँच माइनस कर देंगे तो हमारे कितने बच जाएंगे, थर्टी नाइन। तो ये हमारा है राइट आंसर। समझ रहे हैं बच्चों, इस तरह के, इस लेवल के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने हैं, तब जाके हमारा रेलवे का सपना, सीजीएल का सपना, एसएससी का सपना पूरा हुआ। चलिए बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, तो हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ मैं रेडी हूँ बच्चों। मैं इसीलिए लिख देता हूँ पॉज करके, टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट इसलिए है बच्चों क्योंकि ये ग्रुप डी, ठीक है, और ये एसएससी, इन दोनों में आ चुका है ये क्वेश्चन, ठीक है। बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, आप इसमें कई सारी चीज़ें सोच सकते हो। तीन दूनी छः हो गया तो आठ दूनी छप्पन कैसे हो गया, बहुत सारे थ्योरीज लगाओगे, ठीक है। लेकिन जो इसका सही हमारा जो लॉजिक बैठ रहा है वो ये है कि आप यहाँ से देखिएगा, यहाँ से यह इन्होंने करा थ्री का स्क्वायर माइनस थ्री, तीन का स्क्वायर नौ नौ में से तीन गए छः। दूसरा वाला देखिएगा, एट का स्क्वायर माइनस एट तो कितना आएगा? चौंसठ में से आठ घटाओगे तो कितना आएगा? फिफ्टी सिक्स आ जाएगा, है ना? तो यहाँ पर आ गया फिफ्टी सिक्स। इसी तरह से दस का स्क्वायर सौ सौ में से दस गए नब्बे, दो का स्क्वायर चार चार में से दो गए दो। तो इसी तरह से अब हमें यहाँ पे पता करना है। तो सिंपल सा आपको दिख रहा है कि पाँच का स्क्वायर कर देंगे और उसमें से पाँच घटा देंगे तो हमारा क्या आ जाएगा? बीस आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या आएगा हमारा? Five. Five is your right answer. ठीक है बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और मैं यही कोशिश करूंगा अपनी लंबी वीडियोस में कि मैं आपको बता सकूं। लंबी मतलब पाँच मिनट छः मिनट की वीडियोस, ज़्यादा लंबी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों बिना देर किए हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है दोस्तों, ये ऐसा क्वेश्चन है क्योंकि ये तीन बार आ चुका है, जिसमें से एक बार तो मेरे ही टाइम में आया था और मैं नहीं कर पाया था। ठीक है, घर आके मैंने बहुत सोचा क्योंकि ये क्वेश्चन मेरे दिमाग में छप गया था, मैंने बहुत इसमें कम से कम चार से पाँच मिनट लगा दिए थे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए कि इसमें क्या करना है। देखिए इसमें हर तरह का लॉजिक लगा लेंगे आप, बहुत ही अगर बहुत ब्रिलियंट कोई बच्चा है ज़रूर कर लेगा, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कोई नहीं कर पाएगा, but it needs a logic. ठीक है, फिलहाल जो मैंने क्रैक किया उसको देखिए आप। यहाँ पर आप देखिए ये एक एक पोर्शन ही तो लेंगे आप, भाई ये वाला पोर्शन एक एक पोर्शन लेंगे। ठीक है, तो हम अब इसमें तो हमें क्वेश्चन ही पूछा तो हम इसको पोर्शन को लेते हैं। तो इसमें ये लॉजिक लग रहा है बेटा, जो बड़ा है यानी सात में से दो को घटा दो तो पाँच आ जाएगा। तीन बार आया हुआ क्वेश्चन है बेटा, ठीक है, ये मैं हटा दे रहा हूँ। सात में से दो को घटा दिया तो पाँच आया। अब पाँच का स्क्वायर करना और उसमें से छोटी वाली संख्या को घटा देना है। पाँच का स्क्वायर पच्चीस और उसमें से दो गए तो तेईस आ गया। अब इसी तरह से यहाँ पर क्या, अगर यही लॉजिक यहाँ लगता है तो फिर बढ़िया है, नहीं तो नहीं बढ़िया है। ठीक है बच्चों, अगला लॉजिक देखिए, nine minus five, nine minus five कितना हो गया? फोर। अब फोर का स्क्वायर माइनस फाइव आ गया ना इलेवन। इसी तरह से यहाँ पर है eleven minus four equal to seven. अब सेवन का स्क्वायर कितना होता है? फोर्टी नाइन, फोर्टी नाइन में से फोर गया तो फोर्टी फाइव। ठीक है, तो यहाँ पे इसी तरह से दस में से तीन घटा दोगे तो कितना आएगा? सात। अब सात का स्क्वायर माइनस तीन यानी कि उनचास, फोर्टी नाइन में से थ्री गया तो कितना आ जाएगा हमारा आंसर? आंसर आएगा हमारा फोर्टी सिक्स। यहाँ पर राइट आंसर is forty six. तो ये मैंने इसलिए बताया बच्चों, हो सकता है कि ये सवाल रिपीट हो जाए या कुछ नंबर्स चेंज करके ऐसा राउंड में आ जाए, तो इस फिगर को ध्यान रखना और इस हल को ध्यान रखना। ठीक है, चलो नेक्स्ट और फाइनल सवाल की तरफ चलते हैं।